आदरणीय साथियों, प्रणाम। लोकसभा निर्वाचन 2024 के संदर्भ में इस वीडियो में हम बात करेंगे अंधे शिथिलांग मतदाता के साथी के घोषणा पत्र के संबंध में, और यदि इस तरह से कोई मतदाता मतदान करने के लिए आपके मतदान केंद्र पर आते हैं तो कौन सी और कैसी प्रक्रिया अपनाई जाएगी। साथियों, निर्वाचनों का संचालन नियम 1961 है और उसके नियम 40 के अंतर्गत यह व्यवस्था की जाती है। घोषणा पत्र में किस तरह से एंट्रीज होगी, आइए हम देखते हैं। लोकसभा ऑब्लिक विधानसभा, विधानसभा को काट देंगे, के लिए 27 खरगोन अजजा निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचन, आप अपने लोकसभा क्षेत्र का क्रमांक और नाम लिख दीजिए। दूसरे पैराग्राफ में पहुंचते हैं। मतदान केंद्र का संख्यांक व नाम पाँच अ ब स। मैं रमेश, पिता का नाम श्री सुरेश, आयु 19 वर्ष 6 माह का निवासी नया मोहल्ला अ ब स घोषणा करता हूँ कि। साथियों, ये जो विवरण दिए गए हैं ये मतदान केंद्र वह है जहाँ पर मतदान करने के लिए इस तरह के मतदाता आते हैं। और ये जो रमेश और सुरेश लिखा हुआ है, आदरणीय साथियों, ये विवरण है ऐसे मतदाता के साथी का। ध्यान रखिए, ये मतदाता का नाम नहीं है, यहाँ पर मतदाता के साथी का उल्लेख करना है, क्योंकि यह घोषणा मतदाता के द्वारा नहीं की जा रही बल्कि मतदाता के साथी के द्वारा घोषणा की जा रही। और देखिए, घोषणा के कुल कितने बिंदु हैं, दो, क और ख। क्या घोषणा कर रहे हैं ये? क में घोषणा कर रहे हैं कि मैंने आज तारीख 13 मई 2024 को किसी मतदान केंद्र पर किसी अन्य निर्वाचक के साथी के रूप में कार्य नहीं किया है और मैं गणेश ऑब्लिक पाँच ऑब्लिक एक सौ दस से अपने द्वारा अभिलिखित किए गए मत को गुप्त रखूंगा। आइए इन दोनों बिंदुओं को समझते हैं। क बिंदु स्पष्ट है, जिस तारीख को निर्वाचन है वह तारीख डालनी है। यहाँ पर चूंकि खरगोन लोकसभा क्षेत्र का चुनाव 13 मई को होगा, अतः 13 मई डाली है। आप जिस लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में मतदान अधिकारी या मतदान दल के सदस्य के तौर पर कार्य कर रहे हैं, वहाँ पर जिस तारीख को चुनाव है वह तारीख यहाँ लिखिए। ख बिंदु में साथियों मतदाता का उल्लेख करना है, यानी यहाँ मतदाता का नाम है, काल्पनिक हमने गणेश लिखा है। ऑब्लिक में मतदान केंद्र लिखना है, जीरो फाइव मतदान केंद्र है जहाँ पर ऐसा मतदाता मतदान करने के लिए आए हैं। और 110 नंबर जो है निर्वाचक नामावली में गणेश नामक अंधे या शिथिलांग मतदाता का क्रमांक है।
और की ओर से अपने द्वारा अभिलिखित किए गए मत को गुप्त रखूंगा, यानी चूंकि वह मतदाता अपने स्वयं के माध्यम से मतदान करने में असमर्थ है, अतः वो जिस कैंडिडेट को वोट देना चाहते थे वो उन्होंने अपने साथी को बता दिया, यानी जो उनके साथ में आए हुए हैं रमेश, उनको बता दिया कि मैं अमुक कैंडिडेट को वोट देना चाहता हूँ। उनने गणेश की तरफ से उस कैंडिडेट को वोट दे दिया है और अब ख पॉइंट में वो कह रहे हैं कि मैंने मतदाता की तरफ से जो मत अभिलिखित किया है उसको गुप्त रखूंगा, यानी बताऊंगा नहीं कि किस कैंडिडेट को वो वोट दिया है। फिर रमेश चूंकि साथी है तो रमेश के हस्ताक्षर हो गए। इस तरह से साथियों यह घोषणा पत्र तैयार किया जाता है। तो आपने देखा कि कहाँ पर मतदाता का उल्लेख करना है और कहाँ पर मतदाता के साथ आए साथी का उल्लेख करना है। साथियों, अब मतदाता रजिस्टर में इसकी एंट्री कैसे होती है? मतदाता रजिस्टर में एंट्री की जाती है जैसे अन्य मतदाता की की जाती है वैसे ही। अगर मान लीजिए दृष्टिबाधित मतदाता स्वयं हस्ताक्षर करने में सक्षम है तो उनके हस्ताक्षर या अंगूठे के निशान ले लिए जाते हैं, लेकिन मतदाता शिथिलांग है, अर्थात उनका हाथ इस तरह से है कि वो न तो हस्ताक्षर कर सकते हैं और न ही अंगूठे के निशान लगा सकते हैं। ऐसी स्थिति में मतदाता रजिस्टर में हम उनके साथ आए साथी के हस्ताक्षर करवाते हैं या साथी निरक्षर है तो अंगूठे का निशान लगाते हैं और मतदाता रजिस्टर के पांचवें वाले कॉलम में यानी अभ्युक्ति या टिप्पणी वाले कॉलम में हम लिखते हैं स्पष्टता के साथ कि साथी के हस्ताक्षर लिए गए, शिथिलांग मतदाता अतः साथी के हस्ताक्षर लिए गए या साथी का अंगूठा लगाया गया। क्या हम ऐसे साथी को अमिट शाही भी लगाएंगे? जी हाँ, बिल्कुल लगाएंगे। ऐसे मतदाता के साथ आए हुए मतदाता साथी के हम आ, सीधे हाथ में यानी कि दाएं हाथ में तर्जनी अंगुली पर अमिट शाही लगाएंगे। इसको फिर से स्पष्टता से समझ लीजिए। जो मतदाता है अंधे या शिथिलांग, उनको तो हम सामान्य मतदाता के तौर पर उनके बाएं हाथ यानी लेफ्ट हैंड की तर्जनी अंगुली यानी अंगूठे के पास वाली अंगुली, जिसको हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं अंग्रेजी में, उस पर हम अमिट शाही लगा देंगे। ये तो हो गया मतदाता। अब मतदाता के साथ जो साथी आए हैं उनको क्या करेंगे, उनके दाएं हाथ यानी राइट हैंड के तर्जनी अंगुली यानी अंगूठे के पास वाली अंगुली यानी इंडेक्स फिंगर पर हम अमिट शाही का निशान लगाएंगे। इस बात को ध्यान रखिए। इससे आपको एक बात और स्पष्ट हो गई होगी कि कोई व्यक्ति एक निर्वाचन में किसी एक मतदाता के साथी के तौर पर ही कार्य कर सकते हैं, यानी निर्वाचन में सहयोग कर सकते हैं।
किसी मतदाता ने किसी अन्य मतदाता के तौर पर या साथी के तौर पर काम तो नहीं किया है, कैसे पता चलेगा? इसके लिए हमें देखना होगा ऐसे मतदाता का सीधा हाथ और सीधे हाथ की तर्जनी अंगुली। यदि उस पर पहले से अमिट शाही का निशान नहीं लगा है, इसका मतलब है कि ऐसा व्यक्ति पहली बार साथी के तौर पर कार्य करने के लिए आपके मतदान केंद्र पर उपस्थित हुआ है और हम उसे अनुमति प्रदान करेंगे कि आप साथी के तौर पर मतदाता का सहयोग कर सकते हैं। जो साथी बनेंगे उनकी अर्हता क्या होनी चाहिए, तो ध्यान रखिए साथियों कि ऐसा व्यक्ति ही साथी बन सकता है जो 18 वर्ष से अधिक आयु का है, यानी 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के हैं, और साथ ही साथ में वो मतदाता के तौर पर उनका नाम निर्वाचक नामावली में लिखा हुआ भी होना चाहिए। किसी भी मतदान केंद्र पर वो निर्वाचक नामावली के मतदाता हो सकते हैं। तो ये सारी बातें थी, हमने प्रसंगवश आपको कुछ और बात भी बताई। इस तरह के जितने मतदाता आपके मतदान केंद्र पर आते हैं उनकी एक सूची भी बनाई जाती है, उसका विवरण हम आपको अलग से अगले वीडियो में देंगे। आशा है ये वीडियोस आपको अच्छे लग रहे होंगे और आपकी कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो रही होगी। कृपया कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप भारत के किस राज्य के किस लोकसभा क्षेत्र से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, हमें प्रसन्नता होगी। महत्वपूर्ण बात आप तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।